हमारे देश में 22 जनवरी को जो रखा गया है मुहूर्त, विशेष विद्वानों के द्वारा ये मुहूर्त चुना गया है।
जी।
इसमें एक विशेषता ये है कि उस दिन सर्वसिद्धि योग है। प्रभु श्री राम मांस के पास तो कहाँ जाएंगे, वो आज तक उन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम राम जो उनका नाम पड़ा वो ये पड़ा कि उन्होंने एक क्षण में अपना राजपाट छोड़ दिया।
जी। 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 बहुत जल्द Ayodhya में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। उसके लिए देश भर से लोग Ayodhya आने की तैयारियां कर रहे हैं और Ayodhya में भी खूब रामलला के स्वागत के लिए तैयारियां चल रही हैं। लेकिन Ayodhya में प्राण प्रतिष्ठा की जो तारीख है वो 22 तारीख ही क्यों रखी गई और इसके अलावा पूजा अनुष्ठान में क्या कुछ खास होने वाला है, उसके लिए आज उस तमाम जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं देश के जाने माने एस्ट्रोलॉजर माहेश्वरी जी। तो उनसे हम बात करेंगे। आचार्य जी हमें बताएंगे कि क्यों वो तारीख रखी गई 22, आखिर क्या है उस तारीख में। तो बहुत बहुत स्वागत है आचार्य जी आपका।
नमस्कार।
तो ये जो तारीख रखी गई है आचार्य जी, तो ये 22 तारीख ही क्यों रखी गई?
देखिए, 22 जनवरी को सबसे पहले इस बात का इंतज़ार किया गया है कि सूर्य उत्तरायण हो जाए।
जी।
मकर राशि में जब सूर्य आएंगे उसके बाद ही शुभ कार्यों का शुभ जो मुहूर्त होते हैं, बड़े मुहूर्त, तो उसको मान्यता दी जाती है।
जी।
अभी ये 14 जनवरी को सूर्य मकर राशि में आ गए हैं और 22 को मैं बताता हूँ, भारत की जन्म कुंडली 15 अगस्त 1947 को देश आज़ाद हुआ, तो उसके आधार पे भी, प्रभु श्री राम की पत्रिका के आधार पे भी, और हमारे देश में 22 जनवरी को जो रखा गया है मुहूर्त, विशेष विद्वानों के द्वारा ये मुहूर्त चुना गया है।
जी। जी।
इसमें एक विशेषता ये है कि उस दिन सर्वसिद्धि योग है और शिववास है, अग्निवास है, और ग्रहों की जो स्थिति है पंचांग की, मेष लगन में ये प्रभु श्री राम और माँ जानकी माता जी का अभिषेक करके और उनको स्थापित किया जा रहा है।
जी। जी। जी।
वो जो लगन है उसी में उस दिन गुरु विराजमान है, चंद्रमा उच्च के वृष राशि में है और भाग्येश में मूल त्रिकोण जो नवम भाव है उसमें मंगल, शुक्र, बुध तीन ग्रहों का योगदान है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। तो आचार्य जी, उससे पहले अनुष्ठान, क्योंकि क्या-क्या पूजा अनुष्ठान होंगे और उसकी क्या मान्यता है, ये जरा हमारे दर्शकों को बताइए।
जी। देखिए, प्राण प्रतिष्ठा का मतलब किसी भी प्रतिमा को हम जब स्थापित करते हैं तो प्राण प्रतिष्ठा होती है और ये अपने आप में हमारा सौभाग्य है।
जी, जी।
हम आज चैनल के माध्यम से सबसे पहले ये बता देते हैं, प्रभु श्री राम और माँ जानकी जी जो है वो जो विराजमान किया जा रहे हैं, ये हमारा सौभाग्य है।
जी।
हमारी कई पीढ़ी इस बात का इंतज़ार करके चली गई कि कब मंदिर बने, कब हमारे रामलला जी बैठे।
जी।
मैं तो ये कहूँगा संपूर्ण भारतवासियों का सौभाग्य है जो इस वक्त पृथ्वी पे हैं, हमारे जीवन में, हमारे पीरियड में, हमारे जन्म समय में ये सौभाग्य हमें प्राप्त हो रहा है।
जी। जी, हमने पिछले दिनों देखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी Ayodhya पहुंचे हैं और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के दिन प्रधानमंत्री जी वहीं रहेंगे।
जी।
तो प्रधानमंत्री जी को लेकर और उनके प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने को लेकर आपकी क्या राय है?
देखिए, देश के राजा हैं और राजा के हाथ से ही राज्य अभिषेक होना अपने आप में ये विशेषता।
जी।
और मोदी जी, मैं तो ये कहूँगा कि इनके कई जन्मों का ऐसा कोई तप कर्म, ऐसा कोई दान ये करके पृथ्वी पे आए हैं मानव रूप में, जो ये सौभाग्य आदरणीय मोदी जी को मिलने जा रहा है।
जी। जी। जी।
मैं इस बात को क्लियर कर देता हूँ, जाति पाति और राजनीति से बिल्कुल हट करके हम सबको इस विषय में सौभाग्य और हमारा ये खुशी का वो पल होगा, खुशी का वो क्षण होगा जो हमारे वर्षों से इंतज़ार था।
जी। जी।
मतलब मैं तो इतना कहूँगा कि ये सौभाग्य है हमारा, कोई हमारे भी कुछ कर्म ऐसे रहे होंगे पिछले जन्मों में जो इस जन्म में हमें ये सौभाग्य प्राप्त हो रहा है और राम सीता जी के दर्शन होंगे, उनका मंदिर बना, ये हमारे हिंदुस्तान के।
बिल्कुल। तो आचार्य जी, इस बीच हम देख रहे हैं कि एक साउथ की एक फिल्म ओटीटी पर रिलीज़ हुई है जिसे लेकर विवाद हो रहा है। इस मूवी में भगवान राम को ऐसा दिखाया गया है कि वो मांस खाते हैं और काफ़ी love jihad को लेकर भी कुछ चीज़ें इसमें ऐसी बताई गई हैं, तो विरोध लगातार हो रहा है। उस फिल्म को लेकर या ऐसी जो लगातार ऐसी फिल्में आती हैं उसे लेकर आपका क्या कहना है?
देखिए, फिल्मों में मेरा कोई विशेष वो नहीं है, फिर भी मैं एक बात ज़रूर बताऊंगा। अगर प्रभु श्री राम के विषय में ऐसी बातें बताई जाती हैं, ऐसा दिखाया जाता है, तो महामूर्ख वो निर्माता है, महामूर्ख मेरी नज़र में सबसे घटिया वो डायरेक्टर और वो एक्टिंग करने वालों को भी ये बुद्धि ज्ञान नहीं है कि कितने हिंदुओं के दिल के ऊपर ये समस्या पैदा होगी।
जी। जी।
हमारी भावनाओं के साथ खिलवाड़ ना होना चाहिए। हम खुल के इस बात का विरोध करते हैं और ये बहुत ही गलत दिखाया जा रहा है, ये बिल्कुल सरासर गलत है। प्रभु श्री राम मांस के पास तो कहाँ जाएंगे, वो आज तक उन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम राम जो उनका नाम पड़ा वो ये पड़ा कि उन्होंने एक क्षण में अपना राजपाट छोड़ दिया, जबकि वचन तो उनकी माता जी ने दिया था और पिता ने लिया था, राम जी ने तो लिया नहीं था।
जी। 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 जी।
वो भी विरोध कर सकते थे कि भाई हम क्यों जाएं वनवास और क्यों भटके हम।
जी। जी।
आप ऐसी चीज़ें, ऐसा विषय पब्लिक को, आम लोगों को ना दिखाएं, ना समझाएं। हिंदू बहुत पवित्र अपने आप में एक रिश्ता लेके पैदा होता है, सौ परसेंट गलत है, मैं इसका विरोध करता हूँ।
तो आपका क्या मानना है कि रामयुग क्या वापस लौट आएगा?
सौ परसेंट रामयुग वापसी लौट के आ रहा है। हमारी भावनाओं के साथ, हमारे विचारों के साथ हमारे मन में एक अलग उमंग पैदा हो रही है। पूरा हिंदुस्तान इतना उत्साह से भरा पड़ा है कि कब 22 जनवरी आए, कब हम रा, अपने रामलला के हम दर्शन करेंगे। और ये सौभाग्य है और ये तो बहुत खुशी का विषय है, सभी को इसको पूरे वर्ल्ड के लोगों को खुशी होनी चाहिए, मेरा पर्सनल मत ये है।
तो देखिए आचार्य जी भी कह रहे हैं कि राम युग लौटने वाला है, प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होने वाली है। पूरे देश भर से लोग Ayodhya आने की कोशिश में हैं। हालांकि Ayodhya कौन जाएगा, वो जो जाएगा तो वो बहुत भाग्यशाली हो गया। क्यों पंडित जी, यही कह सकते हैं हम।